प्रेक्टिस सेट नमबर यह 124 है यूपी प्यस्सी आरो यारो के लिए प्रेक्टिस सीरीज चल लाई है और प्रेक्टिस करेंगे इसमें हम प्रीवेसर के प्रश्णों पर यह प्रश्ण जो है इनकी पुन्रावत्ती ज्यादा ही होती है कुछ इसलिए इंपॉर्टेंट है कल का जो 123 नमबर का जो हो उसमें हमने प्रीवेस इसिर प्रस्णों को न देखा इसमें भी यह प्रीवेस इसर के प्रश्णों को देखेंगे हम तो के लिए परुष्य नमबर बने किसने जलिया था सब तتي वiateकारण के विरोध संकर नायर देखिए नंबर इस पर कॉलिया वाटसप करके आप आरो एरो की फुल टैस्ट चे सिरीज प्राप्त कर सकते हो तो जलिया बालाबाग हत्याकारण के विरोध में वाइसराय की कारकारणी परिस्ट से सर संकर नायर ने इस तीपा दिया और रविना टैगोर ने इस हत्याकारण के विरोध में नायट की उपाधी वापस कर दी थी दोनों के दोनों स्टिट्मेंट की जो लाइन है इंपोर्टन्ट है ठीक है नायट की उपाधी किसने वापस की रविना टैगोर ने वौईसराय की कारकारणी परिसत से स्त्धीपाके इसने दिया संकर नायर ने Qu Inspector No.2 पर आजिए जलियाबलाबाग हत्याकांग के विरोध में Hunter Commission गठित किया गया था अब को बताना है कि इस Commission में कितने भारतिय सरश से थे कितने भारतिय सरश से पूछ रहा है अंटर कमिशन गठित किया गया और इस आठ सदस्य आयोग में पांच अंग्रेज थे तीन भारतिय सदस्य थे भारतिय सदस्यों में कौन कौन थे सर चिमनलाल सितलबाड साहब जादा सुल्तान अहमद और जगत नारण इन तीनों का नाम याद रखना इंपोर्टन्ट है स्ट तो पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्णर जनरल डायर की जो है उधम सिंग ने मार्च 1940 में लंदन में गोली मार कर हत्या कर दी थी माइकल और डायर को मारा था कुशन नमबर फोर पर आजई अशयोग आंदोलन इस्थापित हो जाने के बाद नमलिकित में से कौन सा आंदोलन एया प्रसंगिक हो गया कौन सा वाता खिलाफत आंदुलन ओप्सा नमबर सी है इसका अंदुलन तो असयोग आंदुलन इस्थागित हो जाने के बाद खिलाफत आंदुलन भी जो है आप रसंगिक हो गया और तुर्की की जनता जो है मुस्तफा कमाल पासा के नितरत में उठ खड़ी होई और उसने नौमबर 1922 में सुल्तान को सत्ता से वंचित कर दिया कमाल पासा ने तुर्की के आधुनी की करण के लिए अनेक कदम उठाए तथा खलीफा का पर साप्त कर दिया कमाल पासा ने 1924 में खिलाफत को साप्त कर दिया कोशन नौमर 5 पर आजए नमलिखेत कथनों पर विचार करेंगे दो कथने याँ पर असयोग आंदोलन की राष्ट्य आंदोलन में महतपुन भूमिका रही इसने राष्ट्य आंदोलन को जन आंदोलन का रूप परदान किया बिल्कुल ये दोनों के दोनों statement correct हैं C है इसका answer देखे असयोग आंदोलन की राश्ट्य आंदोलन में महतबुन भूमिका रही इसने राश्ट्य आंदोलन को जन आंदोलन का रूप प्रदान किया प्रोफेसर कूपलेंड के अनुसार गांधी जी ने वहकार किया जो तिलक ना कर सके उन्होंने राश्टे आंदोरन को एक क्रांतिकारी आंदोरन के रूप में परिवर्थित कर दिया असयोग आंदोरन ने देश को सतंत्र था ये लक्षकी और अगरसर किया और इस आंदोरन लोगों में निर्विकता तथा उत्सा का संचार किया स्वराज पार्टी इंपोर्टेंट है स्वराज पार्टी से यूपी से सिवल सेवा तक और स्टेट पी सीएस यानि यूपी पी सीएस तक में पिछले दस वरसों में दो से तीन बार प्रश्ण बने है तो प्रश्ण यहां पर है कि स्वराज पार्टी की स्थापना का क्या बाधार डालना ठीक है option number A है इसका अंसर तो सुराज पार्टी की सापना इसी कई प्रश्ण बनते हैं किस ने की थी मोतिलाल नहरू और चितरंजन दास ने की थी ठीक है ABCD वाला गार option आए तो दोनों ना हो तो एक होगा तब भी आंसर करेक्ट हो जाएगा ठीक है यह है इसक कोशन no.7 है कोशन no.7 है 1923 में सुराज पार्टी ने केंद्रे लेजिसलेटिव असेंबली का चुनाब लड़ा और 40 से अधिक सीटें जीती इतनी सीटें जीतने के बाबजूद उन्होंने अंग्रेजों को मनमाने विध्यकों को पारित करने से कई बार रोका नहीं रोक पाए वो इतनी सीटें जीतने के बाद भी किवल पहला बाले करेक्टर है यहां पर यह है इसका अंसर देखे 1923 में सुराज पार्टी ने केंद्रे लेजिसलेटिव असेंबली का चुनाब लड़ा जिसमें 40 से अधिक सीटें जीती इतनी सीटें जीतने के बाबजूद उनकी संख्या कभी उतनी नहीं रही कि वो अंग्रेजों को ऐसा विध्यक पारित करने से रोक सकें जिसें अंग्रेज आंत्रे के ववस्था बनाए रखने के लिए जरूरी समस्थे थे कि क्या तो दूसरा वाला स्टेटमेंट हो गया गलत यहां पर चलिए कोश्यन नुबर एट पर आजए नम लेकित में से कौन सराज पार्टी के विधान परिश्दों में सरस्य बनने और कारवाही में बाधा पहुंचाने की नीती का विरोधी था महत्मा गाधि रजञंतर परसाद बाल गंगा धर्तिलक डोक्टर भीम राम बेटकर इसका अंसर उप्सन नमबर A, महत्मा गांधी देखिए महत्मा गांधी स्वराज पार्टी की विधान परिश्दों के सरे सबनने वे कारवाही में बाधा पहुचाने की नीती के विरोधी थे और सियारदास जो है स्वराज पार्टी की अध्यक्स थे जबकि मोतिलाल नहरू पार्टी के महामंत्रियों में से एक थे इन दोनों का नाम याद रखेगा कोशन नमबर नाइन पर आजिए नमरीकित में से कौन अगस्त 1925 में पर्था मैंसे भारतिय थे जो केंद्रिय व्यवस्थापिका सभा के अध्यक्स चुने गए कई बार प्रश्णी पूछा गया अग्जाम में और इसका उत्तर है बिठल भाई पटेल तो बिठल भाई पटेल जो है अगस्त 1925 में पर्था मैंसे भारतिय थे जो केंद्रिय व्यवस्थापिका के अध्यक्स चुने गए कोशन नमबर दस पर आजिए वाई कॉम सत्याग्रे किसके लिए था वाई कॉम सत्याग्रे किसके लिए था वाई कॉम सत्याग्रे था मंदिर प्रवेश के लिए अप्सा नमबर यह है इसका आंसर देखे वाई कॉम सत्याग्रे जो है मंदिर प्रवेश का पहला आंदोलन था यह आंदोलन निम्न जाती है एजवाओं और अचूतों द्वारा गांधी वारी तरीके से त्रावण कोर के एक मंदिर के निकट की सडकों के उपियोग के वारे में अधिकारों को मनवाने का प्रयास था त्रावण कोर के एक गांध वाइकों में 30 मार्च और 1924 को कांग्रेसियों के नेतरत में सवर्णों और अवर्णों का एक जुलूस छुआ छूद कानून की अभेलना करते होए मंदिर पहुचा था और 11 पर आजिए सतनामी विद्रोह के विशे में प्रश्ण है नमलेखित कत्नों पर विचार करेंगे पहला इस स्टेटमेंट है इसमें 1672 में उन्होंने किनोंने सतनामियों ने सक्तिसाली मुगल सामराज के खिलाब विद्रोह किया और दूसरा स्टेटमेंट है विद्रोह तब भड़क उठा जब मुगल सैनिक ने सतनामी को मार डाला बिल्कुल ऐसे ही वा था करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी है इसका अंसर है अब कौन है सतनामी देखे सतनामी मूल रूप से वे हिंदू उपासक के एक उग उग्रबादी संपरदाय थी ठीक है हरियाना के नारनौल में 1657 में बीरभान नामक एक संत द्वारा इस्थापित सतनामी देखे इस संपरदाय की प्रमुक धार्मिक अतिविधी भगवान विशेश रूप से राम और क्रश्न के सच्चे नामों यानि सत नाम का जाब और ध संपरदाय को रभी दासी संपरदाय की साखा माना जाता है इसमें जो है हिंदू समाज के निचले तपके विशेश रूप से चमड़े के मजदूर सफाई करमचारी बढ़ाई सुनार आदी सामिला और इस संपरदाय के अनयाईयों ने अपने सिर मुंडबा रखे थे इस प लहा गया अब विद्रो हुआ था 1672 में मुगल सामराजे वाला ही ये सन है 1672 में सतनामियों ने जो है सक्तिसाली मुगल सामराजे के खिलाब विद्रो किया विद्रो तब भढ़का जब एक मुगल सैनिक ने सतनामि को मार डाला अब सतनामियों ने क्या किया बदला लेने के के लिए उस मुगल सैनिक को मार डाला और उसकी लास को जो है मुगल सैनिकों को भेज दिया ठीक है सतनामियों ने छेत्र के मुख्यवस्ती नारनौल पर हमला किया और मुगल चौकी को नश्ट कर दिया और उन्होंने अपना परशाशन भी खड़ा कर दिया इसके बाद क्या उन्होंने सहजानाबाद यानि पुरानी दिल्ली की और अगरसर हुए वो जो नवीनतम यूरोपियर डिजाइन किये गए बंदू को जो की नेताओं के उनके नेताओं ने जो है उनके बनाना सिकाया था उससे लेस थे उनके पास बंदू के थी लेकिन इस विद्रो को चलने के लिए तोप खाने के साथ 10,000 सेनिकों को भेजा था और अंजेब ने देखे भारते थियांस के बहुत सारे विद्रो या तो अंग्रेजों के द्वारा कुछल दिये गए ठीक है या दूसरे जो लोग भारत पर शाशन कर रहे थे उनके द्वारा कुछल दिये गए दिला सकता महात्मा गांधी जोतिवा फुले भीम रामबेटकर ए आर तेसाई इसका आंसर आपसर अंबड़ी बी आर अंबेटकर देखे अपनी पुस्तक उनकी एक पुस्तक है एनिलेशन एनिहलेशन ऑफ कास्ट यह नाम याद रखेगा डॉक्टर भीम रामबेटकर की प कहा है उन्होंने संब्यधानिक नैतिकता एक प्राकर्तिक भावना नहीं है इसको जगाना होता है हमें यह महसूस करना चाहिए कि हमारे लोगों ने अभी तक इसे नहीं सीखा है भारत में लोकतंत्र भारत भूमी पर एक मात्र सीष ब्रणोप चार जो अनिवार रूप से आलोक तांत्रिक है कोश्चन नमबर 13 पर जीए भारत में पंचवर्सी ओजनाओं के संबंद में नमलिखित युगमों पर विचार कीजिए पंचवर्सी ओजनाओं का कॉंसेप्ट हट चुका है लेकिन PCS के एक्जाम में या दूसरे competitive एक्जाम में आज भी सवाल बनते हैं इसको हिस्ट्री मान कर और पंचवी पंचवर्सी ओजना तो बहुत important है पिछले 10 परसों में बहुत प्रश्ण बने इससे तो पंचवी पंचवर्सी ओजना ये विबरन इनके सामने पंचवी पंचवर्सी ओजना के सामने गरीवी हटाओ का नारा लेखा है आठवी पंचवर्सी ओजना के सामने इसे सीर अंगराजन ने तयार किया था और ग्यार्वी पंचवर्सी ओजना के सामने लेखा है नई अधरीति याद रख़ेगा पांची-पंच वरशी ओजना में गरीबी हटाव का नारा साजिय है कि सी रंग राजनने तयार किया था कि ग्यार कि यारी पंच वर्शी ओजना को और आअर्थिक नीती है है वो आथ 25 वरशी है में थी कर दूसरा आं goose गरीवी हटाव का नारा जो हैस में इसमाजल किया गया और 1978 में मुरारजी देशाई सरगार द्वारा साब्त कर दिया गया इस पंच परसी होजना को लक्ष ब्रद्धी कितनी 4.4 प्रतिशाथ वास्तिविक ब्रद्धी 4.8 प्रतिशाथ आठ्वी पंच परसी होजना 92-1970 में उद्देश शिक्या है मानव संसादन विकास और भारत की आर्थिक निती का सुभारा मिस में किया गया लक्ष ब्रद्धी 5.6 प्रतिशाथ वास्तिविक ब्रद्धी 6.8 प्रतिशाथ ग्यारवी पंच परसी होजना के पास आजएए दोहार साथ से दोहार बारा उद्देश शिक्या तीब्र और समाविशी विकास और सी रंग राजन द्वारा तियार किया गया थे इसको ठीक है तो दूसरा तीसरा दोनों कलता उपर उल्टा फुल्टा लिखा और सी का पनाया गया था भारत विकास स्रकार की अनुम्हास का प्रणाली की उत्तिती तो पहला साइए!」 उद्यविक लाइसेंस में वानेजिक गतिविधियों को सुरू करने के लिए सरकार की अनुमती लेना सामिल है यह कुछ उद्यविकों के विनेमन और विकास के लिए भी परदान करता है देखे इसे सोवियत आर्थिक योजना और तेजी से पूझी गयहन और दोविकरन से अपनाया गया था तो दूसरा भी करेक्ट है तो आंसर सी हो गया लाव शूट गया यहां पर ठीक है लाव परदान करता है भारत के योजना और के समद में निमलिखित कत्मों पर विचार करेंगे इसकी स्थापना 15 मार्च 1950 को हुई थी और इसके अध्यक्स थे जवाहरलाल नहरू और यह एक कारेकारी निकाय था यानि एक्जिक्योटिव बोड़ी सलाकारी निकाय था ठीक है पहला वाला करेक्ट है तो योजना और की स्थापना 15 मार्च 1950 को ही थी जिसकी अध्यक्स थे जवाहरलाल नहरू तो पहला वाला स्थिट्मेंट करेक्ट हो गया दूसरा इनकरेक्ट है क्योंकि एक सलाकारी निकाय था था मतलब हट गया गया तो यहर 15 से जो हैस में योजनायो के स्थान पर नीती आयोग आ गया जिसे देश के सभी संसादनों का अकलन करने और भारत के विकास के लिए दीरकाली करणीती त्यार करने की जिम्मेदारी भी इसे आर्थिक नियोजन की सोभी अत्साली से अपनाया गया था तो दूसरा वाला इंकरेक्ट है पहला वाला करेक्ट है कारेकारी नहीं सलाकारी है तो 15 प्राशन एड़ थे इनकी प्रेक्टिस आप एक से दोबार कर सकते हैं इन सभी टेस्ट का पीडिया पर राप्त कर सकते हो वो मिलेगा आपको पेट टेलिग्राम गूप में यह नंबर इस पर कोले वाट्सप करके वागी सब्सक्राइब रखेगा से बल सर्वसे स्टेडी चैनल को लेटेस्ट का नोटिफेकेशन पाने के लिए हैं बैल आइकन को प्रेस्ट रखिए एक लाइक आप कर सकते जो अगर टेस्ट पसंद आता है तो जो भी कॉमपटेटिव एक्साम की तयारी कर रहा है और मैं शेयर कर सकते हो हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा